हेलो एवरीवन, आज मैं आपको संपूर्ण पद्म पुरस्कार जो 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 2022 के अंदर पुरस्कार दिए गए हैं उन सब के बारे में बताने जा रही हूँ। जैसे कि पहला क्वेश्चन बनता है 2022 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा 128। अब तक 128 लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। अगर बात करी जाए पद्म पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा पद्म पुरस्कार कुछ भी अलग करने, मतलब कुछ अनोखा करने के लिए। अब बात की जाए तो अगर पद्म विभूषण की बात की जाए तो चार पद्म विभूषण दिए गए हैं, सत्रह पद्म भूषण, पद्म विभूषण और पद्म भूषण में काफ़ी अर्क होता है, और 107 पद्म श्री दिए गए हैं। जैसे कि अगर बात की जाए कि पद्म भूषण पुरस्कार दिए किस किस चक्कर में दिए जाते हैं तो फ्रेंड्स यह भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और ऐसी गतिविधियाँ मतलब कुछ अलग अपने क्षेत्र के अंदर कुछ अलग हटके करना, उसे यह पुरस्कार दिया जाता है। इस के लिए के लिए किस किस अगर क्षेत्र में यह दिया जाता है तो कला, सामाजिक कार्य, सार्वजनिक मसले, विज्ञान, इंजीनियर, व्यापार, उद्योग, चिकित्सा, साहित्य, यानी अपने ही क्षेत्र में आके कुछ अलग करने में यह दिया जाता है, पद्म पुरस्कार दिया जाता है। और यह अब तक 128 लोगों को दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है 2022 में कुल कितने लोगों को पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है? अब तो मतलब टोटल पद्म पुरस्कार तो 128 है और पद्म विभूषण अभी भी बताया था कि चार लोगों को पद्म विभूषण दिया गया है। उनका नाम पूछ लिया जाए कि किन किन को दिया गया है, नाम किस टाइप से होंगे। एक दिया गया है मतलब कि जीवित इंसान को, जो है कि सुश्री प्रभा अत्रे, जो कि महाराष्ट्र की, इनको कला के क्षेत्र में दिया गया, यानी ये अपनी कला के लिए फेमस है, इनको इसलिए पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। दूसरा दिया गया श्री राधेश्याम खेमका, इनको मरने के बाद दिया गया, मर, यानी मरणोपरांत, ये उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के हैं। साहित्य एवं शिक्षा के, के क्षेत्र में इन्होंने काफ़ी अलग किया है, इसलिए इनको भी पुरस्कार दिया गया है। और नेक्स्ट बात कर ली जाए जनरल विपिन रावत, जो हमारे जनरल सीडीएस ऑफिसर थे ना जनरल विपिन रावत, इनको भी मरणोपरांत उत्तराखंड जो, जो कि सिविल सेवा के में उन्होंने सबसे अलग कार्य करके दिखाया था, तो इसको इनको दिया गया है। और श्री कल्याण सिंह, इनको भी मरणोपरांत दिया गया, ये उत्तर प्रदेश के थे और पब्लिक अफेयर्स यानी पब्लिक के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया, इसलिए इनको दिया गया है। अगर बात कर ली जाए तो जो ये है ना श्री प्रभा आत्रे, इनको इनको ये एक जिंदा इंसान थे जिनको दिया गया, बाकी सबको मतलब कि मरणोपरांत ही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 2022 में कुल कितने लोगों को पद्म मतलब पद्म भूषण, वो तो विभूषण था, ये पद्म भूषण पुरस्कार सम्मानित किया गया है। तो अगर पद्म विभूषण, तीसरा क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स कि 2022 में कुल कितने लोगों को पद्म भूषण पुरस्कार दिया गया है? उसमें पद्म विभूषण की बात की गई बात की गई थी, इसमें पद्म भूषण की बात की जा रही है, तो यह सत्रह लोगों को दिया गया है। अगर बात की जाए उन लोगों के नाम की तो इस प्रकार से आते हैं उनके नाम। गुलाम नबी आज़ाद, जो कि जम्मू कश्मीर के हैं। इन्होंने पब्लिक अफेयर्स को लेके किया कार्य किया है, जैसे कि 2014 से 2021 तक ये राज्यसभा के विपक्ष नेता रहे हैं, विक्टर रहे हैं, इनका कार्य बताया जा रहा है। और सेकंड नंबर पे आते हैं विक्टर बनर्जी, जो कि पश्चिम बंगाल के हैं। इन्होंने कला को लेके बहुत अग्रसर रहे हैं, इस क्षेत्र में इनको यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट की बात की जाए तो गुरमीत बावा, जो गुरमीत बावा है इनको मरणोपरांत दिया गया है और यह पंजाब से बिलोंग करते हैं और कला के क्षेत्र में इन्हें ये दिया गया है। गुरमीत बाबा एक पंजाबी लोक गायिका हैं, मतलब कि ये एक लोक गायिका रहे हैं। इन्होंने अपनी कला को ही निखारा है, इस चक्कर में इनको यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट की बात करें तो बुद्धदेव भट्टाचार्य, जो बुद्धदेव भट्टाचार्य पश्चिम बंगाल से बिलोंग करते हैं और पब्लिक अफेयर्स को लेकर इनको यह पुरस्कार दिया गया है। अगर बुद्धदेव भट्टाचार्य की बात की जाए तो यह एक बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं बुद्धदेव भट्टाचार्य। फिर आते हैं नटराजन चंद्रशेखरन। नटराजन चंद्रशेखरन महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, व्यापार एवं उद्योग यानी ये एक बिजनेसमैन हैं, इस क्षेत्र में इनको यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट की बात की जाए तो की जाए कला एल्ला, सुचित्रा एल्ला, यानी कला एल्ला और दोनों को साथ में दिया गया है। यह तेलंगाना से बिलोंग करते हैं और यह भी बिजनेस के क्षेत्र में ही इनको यह पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद बात की जाए तो कृष्ण एल्ला और सुचित्रा एवं भारत के बायोटिक कंपनी के संस्थापक थे, यानी इन दोनों को मिलकर पुरस्कार दिया गया। कला एल्ला और सुचित्रा एल्ला, ये दोनों मतलब कि इन दोनों को एक ही कंपनी के हैं और इनको बायोटिक कंपनी भारत की, जो कि भारत की कंपनी के निर्माता एवं संस्थापक के रूप में माना जाता है। नेक्स्ट आता है मधुर जाफरी। जो मधुर जाफरी ये अमेरिका से बिलोंग करते हुए अन्य पाक कला, यानी इनकी अन, इनकी अलग कला को लेकर इन्हें पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार ये नहीं कहता कि वो भारत का ही होना चाहिए, मतलब अपने अपने कार्य के लिए कुछ अलग करना ही इस पुरस्कार देने का सबसे बड़ा कार्य रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर चार कि 2022 में कुल कितने लोगों को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है? अगर पद्मश्री की बात कर ली जाए तो 107 पद्मश्री दिए गए हैं, पद्म विभूषण चार दिए गए हैं, पद्म भूषण सत्रह दिए गए हैं और पद्मश्री की बात की जाए तो सत्रह एक सौ सात दिए गए हैं। वो इस प्रकार से प्रमुख लोगों की बात की जाए तो किस किस को दिए गए? ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को दिए गए हैं और ये एक भाला फेंक खिलाड़ी रहे हैं। इस अब अभी इन, इनका एक वीडियो वायरल हुआ था जिन्होंने इन्होंने गोल्ड मेडल दिया गया ओलंपिक खेल के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रमोद भगत। जो प्रमोद भगत है ये पैरामिंटन खिलाड़ी हैं। वंदना कटारिया यह महिला हॉकी खिलाड़ी है, इस क्षेत्र में इनको यह खिताब दिया गया है। चंद्र प्रकाश द्विवेदी यह एक निर्देशक है, यानी एक मूवी डायरेक्टर है। सोनू निगम जो एक एक संगीतकार है, इनका एक, इनके गाने इतने अच्छे होते हैं कि लोग अपने सब सब कुछ भूल जाते हैं। नेक्स्ट बात कर ली जाए अवनी लखेरा जो कि पैरा निशानेबाज रही है। ब्रह्मानंद साखरवाल फुटबॉल टीम के पूर्व कप्तान रह चुके हैं। अजीता श्रीवास्तव, जो अजीता श्रीवास्तव ये एक मुख्य गायिका के तौर पे रह चुकी हैं। और बात की जाए तो बाबा शिवानंद, अजय कुमार सोनकर जो कि वैज्ञानिक रहे हैं। डॉक्टर मोतीलाल ये भी एक वैज्ञानिक रह चुके हैं। ये कुछ कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट नाम हैं, प्रमुख लोगों के नाम दिए, बाकी का, का, काफ़ी लोगों को दिए गए हैं, लेकिन अगर मुख्य तौर से तौर से अगर आपसे कभी एग्जाम में पूछा जाएगा तो सिर्फ इन लोगों के बारे में पूछा जाएगा, इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फाइव नंबर आता है कि भारत के तीन पुरस्कार कौन से महत्वपूर्ण पुरस्कार की बात की जाए, पद्म पुरस्कार कौन कौन से होते हैं, तो पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री। पद्मश्री की बात की जाए तो 107 दिए गए हैं, पद्म भूषण की बात की जाए तो 17 दिए गए हैं और पद्म भूषण की चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो ये सब आपको पता ही है कि भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, अगर ये सम्मान किसी को दे दिया जाता है तो इसके साथ कोई पैसा नहीं दिया जाता है, लेकिन इस सम्मान की कीमत इतनी होती है कि आपका, आपको कहीं भी जाना हो, कुछ भी करना, मतलब कहीं जाने आने के सफ़र वफ़र सब कुछ फ्री, मतलब कि उसका कोई चार्ज नहीं लगता। तो ये बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा से ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इंसान को दिया जा, जाता है, ऐसे किसी को नहीं दिया जाता है। जो कि अभी हमारा मतलब कि पद्म विभूषण पुरस्कार है, ये भी सीधे से विपिन रावत को दिया गया है, उनको भी भारत रत्न नहीं दिया गया है। तो उन्होंने कितना कुछ किया हमारे देश के लिए, तो आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का दूसरा नागरिक सम्मान कौन सा है? पद्म विभूषण। अभी मैंने बताया ना कि सीधे से विपिन रावत जी को पद्म विभूषण दिया गया है, नहीं कि भारत रत्न दिया गया है, यानी दूसरा सर्वोच्च सम्मान दिया गया है, पहला है हर किसी को नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? पद्म भूषण, जो कि सत्रह लोगों को दिया गया है और पद्म भूषण चार लोगों को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का चौथा सर्वोच्च मतलब कि चौथा सम्मान कौन सा है? ये पद्मश्री, जो कि 107 लोगों को दिया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पद्म पुरस्कार में कितने रुपए नगद दिए दिए जाते हैं? जो पद्म पुरस्कार होता है उसमें कितने रुपए नगद दिए जाते हैं? बात की जाए तो एक करोड़ पचास लाख, दस लाख, कोई नगद राशि नहीं दी जाती। इन ये पुरस्कार जिन लोगों को मिल जाता है ना, उन्हें राशि तो नहीं दी दी जाती है, पर उनको मतलब एक एक सम्मान मिल जाता है और उनको इस सम्मान के ज़रिए काफ़ी छूट दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार विजेताओं की घोषणा किस दिन की जाती है? जो पद्म पुरस्कार मिलते हैं उनकी घोषणा कब की जाती है कि कब दिए जाएंगे? गणतंत्र दिवस के दिन उनको बताया जाता है कि ये पुरस्कार इन इन लोगों को दिए जाएंगे और इसी दिन उनको एक दिन घोषणा होती है, एक दिन उनको सबको पुरस्कार दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? यह राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। मतलब कितने सम्मान की बात है कि राष्ट्रपति द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्म पुरस्कार किस वर्ष नहीं दिया गया? तो फ्रेंड्स ऐसी मतलब की बात की जाए किस किस वर्ष दिया गया, नहीं दिया गया, तो चार वर्ष नहीं दिया गया, सेवेंटी एट में नहीं दिया गया, सेवेंटी नाइन में भी नहीं दिया गया, नाइन्टी थ्री में भी और नाइन्टी सेवन, यानी इन सभी के अंदर ये पुरस्कार नहीं दिया गया। बाकी हर समय जब से देश आज़ाद हुआ है तब से ये पुरस्कार दिया जा रहा है, बस इनके बाद नहीं दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, 2022 में कितने लोगों को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया? 2022 में अब तक इस सम्मान के बारे में किसी से अब तक कोई राय नहीं, यानी अब तक ज़ीरो नील है, अभी तक ये किसी को नहीं दिया गया। अगर दिया जाएगा तो हम बता दे देंगे। अब तक सी डी एस बिपिन रावत जी के लिए मतलब ये सम्मान तय किया गया था, लेकिन अभी तक उनका उन्हें भी पद्म विभूषण पुरस्कार ही दिया गया है। अब भारत रत्न पाने वाला कौन होगा वो लकी इंसान, इसका हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष दिया जाने लगा, यानी कब से भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत हुई है? दो जनवरी उन्नीस सौ चौवन से ही भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत की थी और पहला पुरस्कार छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ चौवन को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया था? मतलब सबसे पहले ये पुरस्कार किसको दिया गया था? तो इसमें तीन नाम हैं, यानी तीन, ये ये पुरस्कार एक साथ तीन लोगों को दिया जाता है, एक को नहीं दिया जाता है। चंद्रशेखर वेंकटरमन, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, यानी तीन लोगों को यह पुरस्कार दिया गया है और अभी तक वो तीनों लोगों के नाम सामने नहीं आए, आएंगे तब बता दिया जाएगा। भारत रत्न सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया था?
यानी सबसे पहले किसके द्वारा दिए थे? तो उस यह सारे पुरस्कार सबसे बड़े पुरस्कार हैं तो ये राष्ट्रपति के के द्वारा दिए जाएंगे। तो उस समय भारत के राष्ट्रपति थे श्री राजेंद्र प्रसाद, तो उन्होंने इस पुरस्कार को दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न का आकार कैसा होता है? यानी वो कैसा होता है देखा जाए तो उसका आकार, तो वह एक पीपल के पत्ते की तरह दिखता है, मतलब कि जैसे पीपल का पत्ता होता है ना, इसी टाइप से वो पुरस्कार यानी वो पुरस्कार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत रत्न पुरस्कार दिए समय कौन कितनी राशि दी जाती है? फ्रेंड्स आप सबको पता होगा कि जब भारत रत्न या कोई भी मतलब जो देश का से सबसे बड़ा सम्मान होता है ना, उसके साथ कोई भी राशि नहीं दी जाती है। अब बाकी सब जो ऐसे ऐसे है ना पुरस्कार, उन सब में राशि दी जाती है पाँच लाख, दस लाख, पच्चीस लाख, लेकिन इन सम्मान के अंदर जो जो कि सर्वोच्च सम्मान है इनमें कोई राशि नहीं, यानी नील, कोई राशि इसमें नहीं दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पाने वाला सबसे युवा शख्स कौन सा बना है? तो सचिन तेंदुलकर, यानी सबसे युवा शख्स बना है, इनको भी क्रिकेट का भगवान कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल जगत में में भारत रत्न पाने वाला पहला शख्स कौन है? सबसे युवा भी सचिन तेंदुलकर है और सबसे मतलब कि पहले खेल जगत के अंदर इन्हीं को दिया गया। अब तक एम एस धोनी, विराट कोहली किसी को नहीं दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वर्ष में अधिकतम कितने लोगों को भारत रत्न दिया जाता है? अभी कुछ समय पहले ही बताया था कि एक साथ ये तीन लोगों को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा, क्योंकि सबसे बड़ा सम्मान है। जो तीन सम्मान है ना, ये चार सम्मान है, पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और भारत रत्न, ये चारों राष्ट्रपति के द्वारा ही दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पुरस्कार किस रंग का होता है? मतलब किस रंग के फीते से पहनाया जाता है उसमें? उसमें सफ़ेद, यानी शांति का प्रतीक के तौर पे इनको ये दिया जाता है, सफ़ेद रंग का उनका वो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न अब तक कितने गैर नागरिक को दिया जा चुका है? यानी वो भारत के नहीं थे फिर भी उनको यह पुरस्कार दिया गया था उन, उनकी महानता के लिए। तो वे कितने लोग थे? मैं दो लोग थे ऐसे जिनको यह पुरस्कार दिया गया, जो कि भारत के नहीं थे फिर भी उनको यह पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट की बात की जाए तो भारत में जो दो गैर नागरिक थे उन्हें कौन कौन थे जिनको यह पुरस्कार दिया गया है? वो थे नेल्सन मंडेला और अब्दुल खान गफ अब खान अब्दुल गफर खान और नेल्सन मंडेला, जो कि भारत के नहीं थे फिर भी इनको इनके कार्य के ऊपर भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में भारत रत्न सम्मानित पहली भारतीय महिला कौन थी? यानी भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? इंदिरा गांधी। यानी महिला की बात अगर पहली प्रधानमंत्री की बात कर ली जाए तो भी इंदिरा गांधी ही थी और पहली महिला जिस जिन्होंने मतलब ऐसा कार्य किया था, जिन जिस जिसकी वजह से इनको यह पुरस्कार दिया गया, तो यह भी इंदिरा गांधी ही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार यानी पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न किसे दिया गया था? मतलब दिया तो जाता है लेकिन पहली बार किसे दिया गया था? तो वो थे लाल बहादुर शास्त्री थे, उनको अपने कार्य के लिए यह पुरस्कार दिया गया था और लेकिन उनको ये पहले इंसान थे जिनको मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न पाने वाला प्रथम गैर नागरिक कौन था? यानी नेल्सन मंडेला और खान अब्दुल गफ्फर खान, ये दो इंसान थे, लेकिन पहले की बात की जाए तो पहले थे खान अब्दुल गफ्फर खान जिनको यह पुरस्कार दिया गया था। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like share and subscribe. Thank you.